हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो आज मैं आपको sunday ka funda में एक ऐसा टॉपिक बताने जा रहा हूं जो आपको समर सीजन में बहुत ज़्यादा देखने को मिल सकता है। तो बच्चों अगर मैं बात करूं, आपके पास अभी यहाँ पे देख रहे हो कि रेनफॉल काफ़ी हो रही है। अब मैं भोपाल सिटी में हूँ और रेनफॉल बहुत ज़्यादा हो गई है। अब रीज़न क्या है इसका, समर सीजन में रेनफॉल कैसे हो सकती है, तो इस चीज़ को समझते हैं बच्चों हम लोग बोर्ड के अंदर, जिसे हम बोलते हैं Convectional Rainfall. हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो आइए अब समझते हैं हम लोग कि कन्वेक्शन प्रोसेस होती क्या है और जिसके कारण हम लोगों ने अभी ये रेनफॉल देखी। तो बच्चों अगर मैं बात करूं कि आपके पास एक हॉट वाटर है और एक कोल्ड वाटर है, तो आपको क्या लगता है कि किसकी डेंसिटी ज़्यादा होगी? बट ऑब्वियसली बात है कोल्ड वाटर की डेंसिटी ज़्यादा होगी as compare to hot water, है ना। तो हॉट वाटर का टेम्परेचर क्या होता है, यूजुअली ज़्यादा होता है और उसकी डेंसिटी क्या होती है, कम होती है। बट यहीं पे अगर हम कोल्ड वाटर की बात करते हैं तो कोल्ड वाटर की डेंसिटी क्या होगी बच्चों, ज़्यादा होगी और टेम्परेचर क्या होगा, कम होगा। तो अब यार एक चीज़ हम जानते हैं कि यार जो लाइटर मटेरियल होता है वो हमेशा कहाँ जाने की कोशिश करेगा, ऊपर, और जो हैवी मटेरियल होगा वो हमेशा कहाँ जाने की कोशिश करेगा, नीचे। तो इसी प्रोसेस के थ्रू हम लोग समझेंगे कि कन्वेक्शन प्रोसेस वर्क कैसे करती है, ठीक है। तो आइए बच्चों, जैसे आप ये देख रहे हैं कि हमारे पास एक कंटेनर है जिसके अंदर एक वाटर रखा हुआ है और इस वाटर को हमने क्या करा, बॉटम से हीट प्रोवाइड कर दी। यहां से हम लोगों ने क्या करा बच्चों, इसमें हीट प्रोवाइड कर दी। अब जब हीट प्रोवाइड करेंगे तो होगा क्या, जितने भी मॉलिक्यूल या जो भी वाटर मॉलिक्यूल बॉटम एरिया में अवेलेबल होंगे इन सब का टेम्परेचर क्या होगा बच्चों, बढ़ जाएगा। यानी इनका टेम्परेचर क्या कर गया जी, राइज कर जाएगा। अगर टेम्परेचर राइज कर गया तो इसका मतलब है इसकी डेंसिटी ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी। तो ये जो मटेरियल है ये बन जाएगा लाइटर इन नेचर और जिसका टेम्परेचर क्या होगा, ज्यादा। तो ये अपने आप को कूल डाउन करने की कोशिश करेगा, या बोलूं ये अपने आप को ऊपर राइज करने की कोशिश करेगा क्योंकि इसका वेट ज्यादा नहीं है, ये लाइटर हो गया है। और जो ऑलरेडी हमारे पास वाटर अवेलेबल है जो कि टॉप में है, तो ये टॉप में जो वाटर अवेलेबल है बच्चों ये बेसिकली है कूल। क्यों कूल है? क्योंकि यहां पर हमारे पास डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं है हीट का to increase the temperature, but still थोड़ा सा वार्म होगा, but as compare to this water ये कैसा होगा, कूल होगा। अगर कूल होगा तो इसका मतलब है इसका टेम्परेचर क्या होगा बच्चों, इसका टेम्परेचर हमारे पास जो होगा वो कम होगा और डेंसिटी क्या होगी, ज्यादा होगी। तो ये जो कोल्ड वाटर है ये नीचे आने की कोशिश करेगा, ये जो कोल्ड वाटर है बच्चों ये नीचे आने की कोशिश करेगा, ऐसे, यहां से ऐसे, यहां से ऐसे, और यहां पे जो हॉट वाटर हमारे पास अवेलेबल है that is trying to rise in this particular direction. तो हॉट वाटर ऊपर जा रहा है और कोल्ड वाटर नीचे आ रहा है, and this process is known as what, कन्वेक्शन प्रोसेस, राइट। तो जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं बच्चों, इस पर्टिकुलर जीआईएफ में भी आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर जो वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं जो हीट अप हो चुके हैं वो ऊपर की तरफ राइज कर रहे हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये ऊपर की तरफ राइज कर रहे हैं, और जो कूल हो चुके हैं वो कहाँ आ रहे हैं, वो नीचे की तरफ आ रहे हैं, वो नीचे की तरफ आ रहे हैं, राइट। अब यही चीज हमारे रेनफॉल में भी फॉलो होती है। अब देखते हैं कि ये कैसे वर्क करता है। तो बच्चों मान लीजिए अभी हमारे पास समर सीजन चल रहा है और समर सीजन में हमारे पास काफी इंटेंस हीट मिलती है सन से। तो अब होगा क्या, जो भी मॉइस्चर अवेलेबल होगा ग्राउंड सरफेस पे और हमारे पास जो वाटर बॉडी है उनमें हमारे पास टेम्परेचर क्या होगा बच्चों, राइज होने लगेगा, है ना। जब टेम्परेचर राइज होगा तो वाटर अपने मॉलिक्यूल को कन्वर्ट कर देगा वेपर्स में, और ये vapours in the form of moist air, है ना, ये ऊपर की तरफ राइज करेंगे। क्यों? क्योंकि इनका टेम्परेचर ऑलरेडी क्या हो चुका है, राइज हो चुका है, तो डेंसिटी क्या हो चुकी होगी, लाइटर। तो ये मॉलिक्यूल्स एयर में अपने आप को राइज करने की कोशिश करेंगे और धीरे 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 जाके एक पर्टिकुलर लेवल के बाद ये अपने आप को कूल डाउन करने की कोशिश करते हैं बच्चों, और कूल डाउन करने के बाद ये बन जाएंगे क्या, क्लाउड्स। अब जब क्लाउड्स बन गए बच्चों तो होता यह है कि इसके अंदर टेम्परेचर जो होता है अब धीरे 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 रिड्यूस होना चालू होता है और ये कूल डाउन होने की कोशिश करता है, जिसके कारण जो क्लाउड के अंदर वाटर मॉलिक्यूल को होल्ड करने की कैपेसिटी है वो कम हो जाती है और अल्टीमेटली वही वाटर जो कूल हो चुका है वो वापस से रेनफॉल की तरह नीचे आ जाता है। और इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं Convectional Rainfall, और इसी कारण हमारे पास समर सीजन में प्रेसिपिटेशन होता है। तो I hope आप लोगों को ये समझ में आया होगा बच्चों कि Convectional Rainfall होती क्या है और कैसे वर्क करती है। तो हमने एक सिंपल सा एग्जाम्पल से समझा जो कि पानी गर्म करने की प्रोसेस से हम हमारे रेनफॉल तक के कंसेप्ट को समझ पाए, ठीक है। तो ऐसे ही sunday ka funda के वीडियो में बच्चों हम लोग और मिलेंगे। So thank you so much and आगे के वीडियोस में हम लोग मिलते हैं फिर से। Bye bye guys.